गाइस आज के इस वीडियो में हम कुछ इंटरेस्टिंग वर्ड्स के बारे में बात करेंगे, जैसे picnicker, cordially, grudgingly, alpha and omega, blemish, picky, call by, satirical, cross with, harrowing, obnoxious, negotiate. इन सब की मीनिंग के साथ हम उनके ऊपर कुछ एग्जांपल्स के बारे में बात करेंगे ताकि उन सभी वर्ड्स को आप अपने रियल लाइफ से रिलेट कर पाओ। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो हमारा फर्स्ट वर्ड है अबनॉक्शियस। इट मीन्स कि कोई पर्सन है वो बहुत ही बुरा लगने वाला है या फिर कुछ है जो घिनौना है। For example, I'm obnoxious to persons who are backbiters. इस लाइन का मतलब ये होगा कि जो बैकबाइटर्स होते हैं, मतलब कुछ ऐसे इंसान जो कि पीठ पीछे चुगली करते हैं, उनको मैं बहुत ही बुरा लगता हूँ। इस लाइन को बोलने का सेंस ये है कि जो बैकबाइटर्स होते हैं, मतलब कुछ ऐसे इंसान जो पीठ पीछे बुराई करते हैं या फिर पीठ पीछे चुगली करते हैं, मुझे ऐसे इंसान पसंद ही नहीं है। तो मैं उनसे अच्छे से बात नहीं करता हूँ, उनसे तमीज़ से बात नहीं करता हूँ। तो उनको ये लगता होगा कि मेरे अंदर एटीट्यूड है या फिर मैं एक बुरा इंसान हूँ उनकी नज़रों में। बट रियल फैक्ट इज़ कि मुझे ही ऐसे लोग पसंद नहीं हैं, इसी की वजह से मैं उनसे अच्छे से बात नहीं करता हूँ। I'm obnoxious to persons who are backbiters. एक और एग्जाम्पल है, nobody wants to talk to him because of his obnoxious behaviour. मतलब उसके घिनौने व्यवहार की वजह से कोई भी उससे बात करना नहीं चाहता। Nobody wants to talk to him because of his obnoxious behaviour. अगला वर्ड है हमारा ग्रजिंगली। इसका मतलब होता है बेमन से या फिर बिना इच्छा के। जैसे एग्जाम्पल है, he grudgingly gave me money. मतलब उसका मन नहीं था, उसकी इच्छा नहीं थी मुझे पैसे देने की, लेकिन उसने मुझे पैसे दिए। मतलब बिना इच्छा के उसने मुझे पैसे दिए। He grudgingly gave me money. One more example, she grudgingly admitted that she was wrong. इसका मतलब ये हुआ बिना इच्छा के, बिना मन के उसने ये स्वीकार कर लिया कि वह गलत थी। मतलब उसका मन नहीं था ये स्वीकार करने का कि वह गलत थी, लेकिन मन ना होते हुए भी उसने स्वीकार किया कि वह गलत थी। She grudgingly admitted that she was wrong. अगली हमारी एक फ्रेजल वर्ब है कॉल बाय। इसका मतलब होता है किसी को थोड़े समय के लिए मिलना या फिर किसी को थोड़े टाइम के लिए मिलने जाना कहीं पर। जैसे अगर मैं एग्जांपल लूँ, I want you to call by tomorrow. मतलब कल मैं तुमसे थोड़े समय के लिए मिलना चाहता हूँ। I want you to call by tomorrow. एक और एग्जांपल है, I thought I would call by and inquire about you. इसका मतलब ये हुआ कि मैंने सोचा कि तुमसे थोड़े टाइम के लिए मिल लूँगा और तुम्हारे हालचाल पूछ लूँगा। I thought I would call by and inquire after you. अगला हमारा इंटरेस्टिंग वर्ड है पिकनिकर।
पिकनिकर, इसका मतलब होता है एक ऐसा पर्सन जो पिकनिक मनाने वाला है, मतलब पिकनिक मनाने वाले इंसान को हम बोलते हैं picnicker. For example, picnickers are requested not to litter. Litter यहाँ पर एक वर्ड है, इसको एज अ नाउन और एज अ वर्ब दोनों तरह से यूज़ कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर एज अ वर्ब यूज़ किया जा रहा है। जब हम इसे एज अ वर्ब यूज़ करते हैं तो इसका मतलब होता है कूड़ा कचरा फैलाना। तो यहाँ पर बोला जा रहा है जो पिकनिकर्स हैं, मतलब जो पिकनिक मनाने वाले इंसान हैं, उनसे रिक्वेस्ट की जाती है या फिर उनसे अनुरोध किया जाता है कि कूड़ा ना फैलाएं। Picnickers are requested not to litter. एक और एग्जाम्पल है, hill stations are popular with picnickers in summer. इसका मतलब ये हुआ गर्मियों में पहाड़ी स्थान जिन पर पिकनिक मनाने वाले लोग आते हैं उनके द्वारा पहाड़ी स्थानों को बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है। Hill stations are popular with picnickers in summer. अगली हमारी एक फ्रेज़ है alpha and omega. Actually these are first and last letters of Greek alphabet. It means from the beginning to the end. इसका मतलब आप सिंपली बोल सकते हैं कि शुरुआत से अब तक, मतलब सब कुछ। जैसे अगर मैं एग्जांपल लूँ, you should know the alpha and omega of subject to secure high marks in exam. इसका मतलब ये हुआ एग्ज़ाम में ज़्यादा अंकों की प्राप्ति के लिए, ज़्यादा अंकों को सिक्योर करने के लिए तुम्हें सब्जेक्ट की पूरी जानकारी होनी चाहिए या फिर सब्जेक्ट के बारे में सब कुछ पता होना चाहिए। You should know the alpha and omega of subject to secure high marks in exam. एक और एग्जाम्पल है, his over head and ears in love with that girl, she is his alpha and omega. इसका मतलब ये हुआ कि वह उस लड़की से पूरी दिलो जान से प्यार करता है, तो वह लड़की उसके लिए सब कुछ है। His over head and ears in love with that girl, she is his alpha and omega. अगला वर्ड है हमारा कॉर्डियली। इसका मतलब होता है मन से या फिर हृदय से। इसको हम उस सेंस में बोलते हैं जैसे किसी को हमें पोलाइट वे में बिल्कुल मन से या फिर हृदय से कुछ बोलना है तो इस वर्ड को हम उस सेंस में यूज़ कर सकते हैं। जैसे अगर मैं एग्जांपल लूँ, you are cordially invited to attend the party. इसका मतलब ये हुआ पार्टी में शामिल होने के लिए तुम्हें दिल से आमंत्रित किया जाता है या फिर पूरे मन से आमंत्रित किया जाता है। You are cordially invited to attend the party. एक और एग्जाम्पल है, his cordially detest taking pictures. यहाँ पर एक वर्ड है डिटेस्ट। इसका मतलब होता है किसी चीज़ से या फिर किसी पर्सन से नफ़रत करना, मतलब उसको बिल्कुल भी पसंद ना करना। तो यहाँ पर इस लाइन का मतलब होगा वह पूरे दिल से पिक्चर्स को खींचना बिल्कुल भी पसंद नहीं करता है।
He cordially detest taking pictures. अगला वर्ड है हमारा ब्लैमिश। इस वर्ड को एज अ नाउन और एज अ वर्ब दोनों तरीके से यूज़ कर सकते हैं। जब हम इसे एज अ नाउन यूज़ करते हैं तो इसका मतलब होता है दाग या फिर धब्बा, लेकिन जब हम इसे एज अ वर्ब यूज़ करते हैं तो इसका मतलब होगा कि किसी की इमेज पर या फिर किसी की इज्जत पर दाग लगाना या फिर उसकी इमेज पर धब्बा लगाना। तो जैसे अगर मैं एग्जांपल लूँ, she has blemishes on her cheeks, मतलब उसके गालों पर धब्बे हैं या फिर उसके गालों पर दाग हैं। She has blemishes on her cheeks. एक और एग्जाम्पल है, this loss in your business may be a blemish on your success, it may reduce the market value. इसका मतलब होगा तुम्हारे बिजनेस में ये घाटा तुम्हारी सफलता में एक दाग हो सकता है, एक धब्बा हो सकता है, ये मार्केट वैल्यू को कम कर सकता है। This loss in your business may be a blemish on your success, it may reduce the market value. अगला वर्ड है पिकी। इसका मतलब होता है एक ऐसा इंसान जो नखरेबाज है या फिर नकचढ़ा है, मतलब हर चीज़ में उसे अपनी चलानी है कि मुझे ये चाहिए तो चाहिए। जैसे everyone knows children are picky eaters. इसका मतलब ये हुआ हर कोई जानता है कि जो बच्चे होते हैं वो पिकी ईटर्स होते हैं, मतलब खाने के मामले में नखरेबाज होते हैं। मतलब बोलने का सेंस ये है कि जो उन्हें चाहिए, जो उन्हें अच्छा लगता है खाने के मामले में, उन्हें वही चाहिए होता है। Everyone knows children are picky eaters. एक और एग्जाम्पल है, she is very picky about her clothes, मतलब अपने कपड़ों को लेकर वो बहुत ज़्यादा नकचढ़ी है, मतलब उसके लिए कपड़े उसे ऐसे ही पसंद नहीं आ जाते हैं। उसके मन में ये रहता है कि मुझे ये कपड़े चाहिए तो यही कपड़े चाहिए, तो उसके लिए वो बहुत ज़्यादा पिकी है। She is very picky about her clothes. अगला वर्ड है हमारा हिस्टेरिकली। इसका मतलब होता है पागलों की तरह। जैसे कोई स्टेट है, उसमें कोई पर्सन अपनी फीलिंग्स को कंट्रोल नहीं कर पाता है, किसी डर की वजह से या फिर किसी एक्साइटमेंट की वजह से या फिर किसी गुस्से की वजह से, तो ऐसी सिचुएशन में हम इसका यूज़ कर सकते हैं। जैसे अगर मैं एग्जांपल लूँ, she was hysterically crying, मतलब वह दुख की वजह से पागलों की तरह रो रही थी। She was hysterically crying. One more example, he started to laugh hysterically, मतलब वो पागलों की तरह हंसने लग गया। He started to laugh hysterically. अगला वर्ड है हमारा इंडिग्नेंट, मतलब कोई पर्सन है वो बहुत ज़्यादा गुस्सैल है या फिर बहुत ज़्यादा क्रोधित है। जैसे अगर मैं एग्जांपल लूँ, she was indignant when I denied to go for shopping with her, मतलब वो बहुत ज़्यादा गुस्सैल हो गई थी, बहुत ज़्यादा क्रोधित हो गई थी जब मैंने उसके साथ शॉपिंग के लिए जाने के लिए मना कर दिया।
She was indignant when I denied to go for shopping with her. एक और एग्जाम्पल है, it's useless arguing with him, he is so indignant. मतलब वो बहुत ज़्यादा गुस्सैल है या फिर वो बहुत ज़्यादा क्रोधित है, तो उसके साथ बहस करना बेकार है। It's useless arguing with him, he is so indignant. अगली हमारी एक फ्रेजल वर्ब है क्रॉस विद। इसका मतलब होता है किसी पर्सन से नाराज़ हो जाना या फिर किसी से गुस्सा हो जाना। जैसे एग्जाम्पल है, she was cross with me because I lied to her. मतलब मैंने उससे झूठ बोला था तो इसी की वजह से वह मुझसे नाराज़ थी या फिर वह मुझसे गुस्सा थी। She was cross with me because I lied to her. एक और एग्जाम्पल है, don't be cross with me, at least give me a chance. मतलब मुझसे नाराज़ मत हो या फिर मुझसे गुस्सा मत हो, कम से कम मुझे एक मौका दो। Don't cross with me, at least give me a chance. अगला वर्ड है हमारा फ्यूनरल। जैसे कोई पर्सन मर जाता है तो उसके अंतिम संस्कार की सेरेमनी को हम बोलते हैं फ्यूनरल। तो जैसे एग्जांपल है, she didn't even cry at her husband's funeral in a serial. मतलब एक नाटक में वह अपने पति के फ्यूनरल में, वह अपने पति के अंतिम संस्कार में रोई भी नहीं। She didn't even cry at her husband's funeral in a serial. एक और एग्जाम्पल है, I attended my uncle's funeral last year. मतलब पिछले साल मैं अपने अंकल के अंतिम संस्कार में शामिल हुआ। I attended my uncle's funeral last year. अगला वर्ड है हैरोइंग। इसका मतलब है कुछ है जो लोगों को दुखी कर देने वाला है या फिर लोगों को परेशान कर देने वाला है। तो जैसे एग्जांपल है, I don't want to remember that harrowing time. मतलब उस परेशान कर देने वाले टाइम को या फिर दुखी कर देने वाले समय को मैं याद नहीं करना चाहता। I don't want to remember that harrowing time. One more example, when someone doesn't live up to our expectations, it's really a harrowing experience. मतलब जब कोई हमारी उम्मीदों पर खरा नहीं उतरता है तो ये सच में एक दुखी कर देने वाला या फिर परेशान कर देने वाला एक्सपीरियंस है। When someone doesn't live up to our expectations, it's really a harrowing experience. अगला वर्ड है नेगोशिएट। जैसे किसी के साथ फॉर्मल डिस्कशन होता है ओवर समथिंग, जैसे किसी समझौते के लिए या फिर किसी निर्णय के लिए मुद्दे पर बात करना, उस पर मोल भाव करना। जैसे एग्जांपल है, it's fair price, I don't want to negotiate over price. मतलब ये अनुकूल दाम है, मैं दाम को लेकर नेगोशिएट नहीं करना चाहता हूँ या फिर मोल भाव नहीं करना चाहता हूँ in a formal way. It's fair price, I don't want to negotiate over price. एक और एग्जांपल है, she has really got good negotiating skills. मतलब मोलभाव करने की उसके पास अच्छी योग्यता है या फिर अच्छा हुनर है। She has really got good negotiating skills.
अगला वर्ड है हमारा obvious. It means something is there that is easy to recognize, that is easy to understand. मतलब कुछ है जो आसानी से दिखाई दे देने वाली है या फिर आसानी से समझ में आ जाने वाली है, आसानी से पहचानी जा सकने वाली है। मतलब आप सिंपली बोल सकते हैं कि जो साफ-साफ है। जैसे एग्जांपल है, it's obvious that she gives you cold shoulder. मतलब ये साफ-साफ है या फिर आसानी से दिखाई देने वाला है कि वह तुम्हें भाव नहीं देती है। It's obvious that she gives you cold shoulder. एक और एग्जाम्पल है, there is no obvious solution to this problem. मतलब आसानी से दिखाई देने वाला या फिर आसानी से समझा जा सकने वाला इस परेशानी का कोई भी हल नहीं है। There is no obvious solution to this problem. So that's it guys for this video. Guys मैं जानना चाहता हूँ कि आपके लिए इस वीडियो में कौन से वर्ड्स नए थे जिनको आपने इस वीडियो में सीखा है, तो उनको मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। और उन पर अगर एक दो तीन सेंटेंस बनाएंगे तो और अच्छा होगा, क्योंकि इससे आपका रिवीजन भी हो जाएगा।